अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Aaj aap logo ke sath bahut hi unique si recipe share kar rahe hain जिसका नाम है अल्टा पलटा। बहुत ही traditional recipe है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। पसंद आएगी तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। ये Alte Palte खाने में बहुत testy लगते हैं और बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। इस recipe को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल में 200 ग्राम यानी कि एक कप besan ले लिया है। अब इसमें हम मसाले शामिल करेंगे। तो मसाले हैं हमारे चौथाई टीस्पून हींग है, एक टीस्पून लाल मिर्च है, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स है, टीस्पून ज़ीरे का पाउडर है, हाफ टीस्पून हल्दी है, हाफ टीस्पून साबुत ज़ीरा है और हाफ टीस्पून हमने यहाँ पर अजवाइन ले लिया है और एक टीस्पून जायके के मुताबिक नमक ले लिया है। इन सभी को besan में डाल देंगे और अब इसमें हम शामिल करेंगे एक छोटे साइज़ की प्याज जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है और तीन हरी मिर्च जिसको बारीक से कट कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक अंडा। तो अंडा डालने से हमारे ये Alte Palte जो हैं बहुत testy बनेंगे। एकदम न्यू और unique recipe है। जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो या तो बरसात के मौसम में कुछ नया और अलग खाने का मन करे तो इस recipe को ट्राई करें। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के इसका घोल बनाएंगे। एक साथ हमें सारा पानी नहीं डालना है। कुल इसमें एक कप पानी गया है, लेकिन इसको हम धीरे-धीरे करके डालेंगे। तो कंसिस्टेंसी हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो यह भी बहुत गाढ़ा लग रहा है। इसमें हम अभी एक सर्विंग स्पून पानी और डाल देते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है, इसमें कोई गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए। इस तरह से इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसको हम एक साइड रख देते हैं। अब हम चलते हैं अपने गैस की तरफ। गैस पे हम एक पैन चढ़ा देंगे। आप तवा भी ले सकते हैं इस recipe के लिए। इस पे हम एक टीस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल को फैला देंगे पूरे पे और इसे हम दो मिनट गरम करेंगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। अब हम इस पे कलछुल से बैटर डाल देंगे besan वाला। तो जितना बड़ा हमारा पैन है हम उतना बड़ा ही बना रहे हैं। आप अपने बर्तन के हिसाब से बनाएं, जितना बड़ा आपका तवा या पैन है। अब इसे हम दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम होनी चाहिए। तो इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये सूख गए हैं। ऊपर से भी जब इस तरह से ड्राई हो जाएं और हमारी उंगलियों में बिल्कुल भी ना दिखें तो समझ लीजिए कि ये पक चुके हैं। तो अब हम इस तरह से इसे मोड़ेंगे, फोल्ड करना है हमें। तो बहुत आसानी से ये मुड़ जाएंगे और बहुत संभाल के इसे आपको फोल्ड करना है, ये टूटे नहीं। तो थोड़ा सा हाथों से हम इसे पकड़ के इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो ये चीले वाला salan बहुत testy लगता है। जैसे हम लोग चीला बनाते हैं वैसा ही बनाना है और उसे इस तरह से फोल्ड कर देना है। अब इसकी हम साइड चेंज कर देते हैं। इस तरफ भी इसे हम थोड़ा सा पका लेते हैं तो ये थोड़े से कुरकुरे हो जाएंगे और अच्छे से पक भी जाएंगे। तो एक मिनट हमने ये साइड पर भी इसे पका लिया है। अब इसे हम संभाल के निकाल लेते हैं। बहुत संभाल के निकालना है और बस इसी तरह से हमने सारे यहाँ पे पलटे बना लिए हैं। तो यहाँ पर 200 ग्राम बेसन में हमने चार पलटे बना लिए हैं। अब इसको हम कट करेंगे। तो आप यहाँ पर अपने मर्ज़ी के मुताबिक कट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा छोटा टुकड़ा रखिए। तो दो इंच इंच के इस तरह से फासले पर हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखने में एकदम मछली की तरह लगते हैं सालन में, और इसका जो सालन होता है उसका जायका भी एकदम मछली के सालन के जायके जैसा होता है। तो इसी तरह से हम बाकी भी कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे पलटे कट कर लिए हैं इस तरह से। अब इसे हम एक साइड पे रखते हैं। अब हम ग्रेवी बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा देते हैं। इसमें हम आधा कप ऑयल गरम करेंगे। तो ऑयल आप अपने मर्ज़ी के मुताबिक लीजिए, कम ज़्यादा जितना भी आप पसंद करते हैं। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हम हाफ टी स्पून मेथी दाना डाल देंगे और इसे एक मिनट हम पका लेंगे। मेथी को एक मिनट हमने जब पका लिया तो इसमें हम एक बड़े साइज़ की प्याज जिसको फाइन सा पेस्ट बना के डाल दिए हैं। अब इस प्याज को हम भूनेंगे। तो इसको हम पहले ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करते हुए इनकी चार पाँच मिनट अच्छे से भुनाई करेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है। प्याज हमारी अच्छे से यहाँ पर लाइट ब्राउन कलर की हो गई है। ये देखिए, प्याज अच्छे से जब पक जाए तो इसमें हम शामिल कर देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर या एक बड़े साइज़ का टमाटर, जिसका इस तरह से अच्छे से हमने फाइन सा पेस्ट बना लिया है। अब इसको हम मिक्स करेंगे और इनकी भुनाई करेंगे। टमाटर को हमें पकाना है यहाँ पर। तो टमाटर को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, तो एक मिनट लगेगा इसे मिक्स करने में। और गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे हम चार मिनट के लिए कवर करके रख देते हैं। कवर करने से टमाटर हमारे यहाँ पर पक जाएंगे और ग्रेवी इस तरह से अच्छी बनती है जब हम टमाटर को थोड़ा सा कवर करके पका लेते हैं। तो यहाँ पर चार मिनट हो गए थे, हम फिर से चेक कर लेते हैं। अब इसमें हम शामिल करेंगे मसाले। तो सबसे पहले एक टीस्पून हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, हाफ टी स्पून हमने यहाँ पर ज़ीरे का पाउडर और डेढ़ टेबल स्पून हमने यहाँ पर धनिए का पाउडर डाल दिया है। एक टीस्पून गरम मसाला डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हमें थोड़ा सा लो कर देना है, मसाले हमें अच्छे से भूनना है। तो दो तीन मिनट जब हम मसालों को भून लेंगे तो इसमें हम दही शामिल करेंगे। ये दही हमारी आधा कप है, इसको हमने अच्छे से फेंट लिया था। अब इसे हम मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम एकदम लो रखेंगे, दही फटे नहीं, और जल्दी जल्दी से इसे हमें मिक्स करना है इस तरह से। तो जो दही की गुठलियाँ दिख रही हैं इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छी तरीके से इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम शामिल करेंगे एक टीस्पून नमक। नमक आप अपने जायके के मुताबिक डालिएगा। गैस की फ्लेम थोड़ा सा हम अब मीडियम कर देंगे और अब मसालों की हम लगातार चलाते हुए दो तीन मिनट और भुनाई करेंगे। फिर इसे हम दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। इस तरह से मसाले हमारे जल्दी से पक जाएंगे। तो ये देखिए तीन चार मिनट हो गए हैं धीमी आंच पर। यहाँ पर मसाले हमारे बहुत अच्छे से पक चुके हैं।
और इनमें अब बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लग गई है। तो मसाले हमारे यहाँ पर पक गए हैं, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें बेसन डाल देंगे। बेसन डालने से ग्रेवी हमारी थोड़ी सी गाढ़ी बनेगी और जो पानी जैसा दिखने लगता है वो नहीं दिखेगा। तो इसे डाल के हम एक मिनट और पका लेते हैं, बेसन का कच्चापन दूर हो जाए। अब इसमें हम पानी शामिल कर देंगे। तो पहले हम यहाँ पर एक कप पानी शामिल करेंगे, फिर इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो पहले हम ग्रेवी को अपने चेक कर लेते हैं कि हमें कितनी चाहिए, लेकिन इसमें थोड़ा सा पानी आपको ज़्यादा ही डालना है क्योंकि ये जो पलटे हैं बेसन के बने हैं तो ये पानी को सोख लेंगे। तो यहाँ पर हम दो सर्विंग स्पून पानी इसमें और डाल देंगे। तो कुल मिलाकर हमने यहाँ पर दो कप पानी डाल दिया है। तो पानी आप दो कप डालिए, अगर इतना ही बना रहे हैं तो आप चेक कर लीजिए इस तरह से। शोरबा जो हमारा है इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ना बहुत ही गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही पतली होनी चाहिए। अब इसे हम बॉयल करेंगे पाँच मिनट धीमी आंच पर। तो यहाँ पर सालन हमारे बहुत अच्छे से पक चुके हैं पाँच मिनट। अब इसमें हम अपने पलटे शामिल करेंगे। तो इसे हमें एक एक शामिल करना है इस तरह से, एक के ऊपर एक नहीं डालना है, एक एक डालना है। जैसे हम लोग मछली के पीस डालते हैं उसी तरह से एक के ऊपर एक आपको नहीं डालना है और हल्के हाथों से इसे इस तरह से डीप कर देना है शोरबे के अंदर। ये अच्छे से जब पक जाएंगे तो बहुत नरम और सॉफ्ट हो जाएंगे और जब ये ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। यहाँ पर हमने एक टीस्पून कसूरी मेथी, जिसको हमने हल्का सा ड्राई करके हाथों से क्रश करके डाल दिया है। कसूरी मेथी डालने से इस शोरबे में बहुत ही अलग सा टेस्ट आ जाता है और बहुत टेस्टी लगता है हमारा सालन। अब इसे हम चार पाँच मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, वरना ग्रेवी हमारी बहुत सूख जाएंगी और ये जो पलटे हैं ये एकदम नरम पड़ के टूट जाएंगे। तो इसे हमने चार मिनट पकाया है, फिर इसे हम सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर बहुत ही मज़ेदार से alte palte के salan हमारे रेडी हो चुके हैं। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व करें, सबको बहुत पसंद आएंगे, बच्चे बड़े। घर में कोई सब्ज़ी ना हो या कोई आपको कुछ स्पेशल खाने का मन करे और जल्दी से बन जाए तो इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, आपको बेहद पसंद आएगी। ummid hai recipe aap logo ko pasand aayi होगी। लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।